बक्सर जिले में स्थित सिमरी प्रखंड में एक अनोखा सरकारी विद्यालय चल रहा है, जहां बच्चों की ट्रेन की कोच में क्लास लगती है। इस विद्यालय की तारीफ अब पूरे बिहार में हो रही है। देखिए ये खास रिपोर्ट।
दूर से मनमोहक दिखते रेल के ये डिब्बे रेल के डिब्बे नहीं हैं, बल्कि एक विद्यालय है जो बिहार के बक्सर जिले में स्थित सिमरी प्रखंड में चल रहा है। शायद आंखों पर एक बार में यकीन ना हो, इसलिए अपनी दुविधा को दूर करने हम इस ट्रेन नुमा डिब्बों के दरवाजे के अंदर घुसे तो पाया कि अध्यापक पूरी तल्लीनता के साथ छात्रों को पढ़ा रहे हैं। छात्र भी चेहरे पर मास्क लगाए शिक्षक की बातों को ध्यान से सुन रहे हैं। हमने इस अनूठे तरह के विद्यालय के बारे में जानना चाहा तो शिक्षक ने बताया कि यह ट्रेन नुमा विद्यालय छात्रों के उज्जवल भविष्य का प्रतीक है, जो उन्हें उनकी कामयाबी की मंजिल तक पहुंचाएगा।
कुछ ट्रैक से हटकर देने की और समग्र शिक्षा अभियान के तहत अनुदान आया, तो जो अभिलाषा थी वो आतुर हो उठी और मैंने सोचा कि चूँकि ट्रेन प्रतीक है रफ्तार, तो हमने सोचा कि ट्रेन के मॉडल में ही क्यों नहीं स्कूल को एक नया लुक दूं।
हम अपने पूरे अपने जीवन काल का जो अंतिम समय में है वो अपने विद्यालय को बहुत सुंदर ढंग से बना कर जाए। तो हम भी अपने अन, अंदर का अनुभव पूरा प्रकट कर रहे हैं बनाने के लिए। मैं अपने आप सीखे, ऐसे ही करते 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 सीखे। अगर गार्जियन का इस पर जोर रहता तो हम कहाँ से कहाँ पहुँच गए होते, लेकिन गार्जियन के दबाव में सीखे ये सब। बहुत अच्छा संदेश दे सकते हैं।
कितना दिन में ये प्रोजेक्ट पूरा हो जाएगा?
कला तो आने वाले युग का एक हेतु होता है, अवसर देता है।
विद्यालय में बने कमरों को ट्रेन के कोच की तरह का लुक दिया गया है। जिस तरह रेलगाड़ी के डिब्बे लाल रंग के होते हैं, ठीक उसी तरह लाल रंग से इसकी सजावट की गई है। विद्यालय को इतने खूबसूरत ढंग से तैयार किया गया है जैसे कि वह एक्सप्रेस ट्रेन में बैठकर पढ़ाई कर रहे हों। विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चों की संख्या भी बढ़ गई है और बच्चे अब समय पर विद्यालय भी आने लगे हैं।
स्कूल रोज आती हो?
हाँ, आती है।
स्कूल के तरफ से क्या इंस्पिरेशन मिलता है?
और छात्रवृत्ति मिलता है और ड्रेस पैसा मिलता है।
अच्छा लगता है।
अच्छा लग रहा है। हाँ, एवरी डे आप स्कूल आते हो प्रत्येक दिन?
हाँ।
एक तरफ राज्य की खस्ता हाल विद्यालय भवन को लेकर पूरे देश में आलोचना होती है, विपक्ष सरकार को शिक्षा व्यवस्था की बदहाली पर घेरती रहती है, तो दूसरी तरफ सरकारी विद्यालय की यह मनमोहक तस्वीर सूबे में एक नई उम्मीद जगाती है। बहरहाल ट्रेन जैसा बना यह विद्यालय बिहार के छात्रों को भविष्य की नई मंजिल पर ले जाएगा। NATION NEWS के लिए मंजुल मंजरी की रिपोर्ट।